Dipawali ke din जो आप लक्ष्मी का पूजन करें, उसमें लक्ष्मी जी के सीधे हाथ की ओर घी का अखंड दीप लंबी बत्ती का, और लक्ष्मी जी के उल्टे हाथ की तरफ तेल का लंबी बाती का अखंड दीप जलाना। अखंड दीप माता लक्ष्मी का जो मूंग आती है हरी, उसको भी थोड़ा सा समर्पित करना है और खड़ा धना और गुड़ की थोड़ी सी डली ये भी समर्पित करना है। जो कमल का पुष्प हो, जो पुष्प आपके पास में हो लाल कलर का, वो माता लक्ष्मी को समर्पित करना है। चावल सफेद नहीं, पीले कलर का भगवान माता लक्ष्मी को समर्पित करना है। हल्दी और कुमकुम माता लक्ष्मी को समर्पित करना है और माँ को भोग लगाकर बड़े प्रेम से माता की आरती कर कर।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यं राधे राधे दोस्तों। तो दोस्तों आप सभी गुरुजी से मुख्य से सुन ही लिया है कि हमें लक्ष्मी पूजन के दिन कैसे पूजन करनी है, यानी 31 अक्टूबर 2024 को। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारे ना सूखे आटे और हल्दी पाउडर का जो हम लोगों ने चौक बनाया था, उस पर हमें चौकी लगानी है, उसमें लाल कपड़ा बन लगाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने धनतेरस के दिन जो पूजन की थी ना, वो मैंने हटाई नहीं है, उन्हीं को ही मैं आज पाँच दिन तक मैं उस वहीं पर पूजन करूँगी। तो यहाँ पे जैसे गुरुजी ने बताया है उन, उसी तरह हम लोगों ने चौकी लगाई है, उसमें लाल कपड़ा बिछाया है। उसके बाद यहाँ पे एक सुंदर सा थाली रखना है, उसमें स्वास्तिक का चिन्ह बनाना है, उसमें दो सिक्के रखने हैं, चांदी के या नॉर्मल कॉइन जो भी है आपके पास, उनके पास उनकी पूजन करनी है। तो धनतेरस के दिन हम लोगों ने जैसे पूजन किए हैं वो वही रहेगी, उन्हीं की पूजन करनी है। और यहाँ पे यदि आप लक्ष्मी गणेश की पूजन करते हो, जिस तरीके से करते हो, जैसे करते आ रहे हो ऐसे ही करनी है। तो सरल तरीके से मैं पूजा सामग्री दिखा रही हूँ लक्ष्मी पूजन की, जो पूज्य गुरु pandit_pradeep_mishra के अनुसार बताए हुए हैं। तो कोई भी आज नया कुछ नहीं करना है लक्ष्मी पूजन के दिन। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने गणेश लक्ष्मी का धातु का, का बना हुआ लाई हूँ। आज के दिन मैं इनकी पूजन करूँगी और अस्थायी रूप से इसकी इन्हें रखूँगी अपने घर में विराजमान करके। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लक्ष्मी पूजन के लिए सिंपल सा कोई भी जो भी सामान लाई हूँ वो मैं आप सभी से शेयर कर रही हूँ, क्या क्या सामान साम, पूजा सामग्रियाँ होती हैं। तो यहाँ पे मैंने गोमती चक्र लिया है, जो पोटली बनाने में, पोटली में हम लोग रखते हैं इसे, तो बहुत से लोग रखते हैं किजोरी में अपने पोटली में। तो ये पोटली के लिए मैंने यहाँ पे गोमती चक्र रखती हूँ, कोड़ी रखती हूँ और कमल गट्टे, हल्दी की गांठ, ये सब है पोटली में डालने के लिए। लक्ष्मी पूजन के दिन पूजन करती हूँ और उसके बाद ये मैं अपने किजोरी में रखती हूँ। तो ये माँ लक्ष्मी को काफ़ी प्रिय होते हैं समुद्री वाली चीज़ें। तो यहाँ पे लक्ष्मी पूजन के पूजन सामग्री में मैंने कलश लाई हूँ, जो कलश रखनी है। और उसके बाद यहाँ पे मैंने कलेवा रखा है, जनेऊ रखी हूँ वस्त्र के रूप में। उसके बाद मधु माँ लक्ष्मी को काफ़ी प्रिय होते हैं, इत्र तो यहाँ पे मैंने इत्र भी रखा है। उसके बाद ये है कोड़ी, सॉरी दोस्तों, ये है इलायची और लौंग, जो आज माँ को मैं जो पूजन, लक्ष्मी पूजन करती हूँ उसमें चढ़ाती हूँ, अर्पित करती हूँ माँ लक्ष्मी को। उसके बाद ये है कोड़ियाँ जो मैं पोटली में रखूँगी, जो आज के दिन मुझे इसे पूजन करनी है तो इनको पूजन करूँगी, उसके बाद ही मैं रखूँगी। उसके बाद यहाँ पे आप ऋतु फल ले सकते हो, जो भी ऋतु फल है वो माँ को अर्पण करें। लेकिन पट गुरु pandit pradeep mishra के अनुसार जो बताए हैं ना, जो हमने चौक पूरा है, चौकी लगाई है, दो सिक्कों का पूजन किया है माँ लक्ष्मी को धनतेरस के दिन, आज बस उनको हल्दी की गांठ और कमल गट्टे और धनिया और हरी मूंग और गुड़ की डली, ये गुरुजी ने बताया है कि ये हमें आज के दिन अर्पण करने हैं माँ लक्ष्मी को। और अमर बेल के टुकड़े, जो अमर बेल के टुकड़े मुझे नहीं मिले हैं, यदि आपके यहाँ मिल रहे हो जो तो ज़रूर ले माँ लक्ष्मी के पूजन में। ये ये घर की वृद्धि के लिए होती है, भंडार भरने के लिए होती है, क्योंकि उनका लत होता है ना अमर बेल का, वो बढ़ता ही जाता है, इसलिए अमर बेल को माँ लक्ष्मी को अर्पण किया जाता है। कमल के गट्टे जो माँ लक्ष्मी को प्रिय होते हैं, तो कमल के गट्टे भी आज के दिन उन कॉइन में चढ़ानी है। हल्दी पाउडर चढ़ानी है, कुमकुम चढ़ानी है और माँ को पाउडर वाली ही चढ़ानी है। लंबी बत्ती के दो दिए लगेंगे, जो एक सरसों तेल के और एक घी के। तो माता लक्ष्मी के सीधे हाथ में घी का दीपक लगेगा और उल्टे हाथ में सरसों तेल का जो अखंड जलेगी पूरी रात। तो यहाँ पे हमें ये ध्यान रखने हैं और लंबी बत्ती का ही हमें लेना है, लंबी बत्ती ही यूज़ करनी है। माँ लक्ष्मी के हर एक बत्ती में लंबी बत्ती ही यूज़ करनी है। तो यहाँ पे ये मैं बड़ी सी दिया लाई हूँ और एक दिया मुझे और एक भी लानी है। तो दोस्तों मैं आप सभी को लक्ष्मी पूजन सामग्रियाँ दिखा रही हूँ। गुरु जी ने जिस प्रकार बताया है वैसे ही मैं आप सभी को वही चीज़ें ही बता रही हूँ। तो आज हरी मूंग ज़रूर चढ़ाएँ, धनिया ज़रूर चढ़ाएँ, गुड़ की डली ज़रूर चढ़ाएँ, माँ को भोग लगाएँ। जो भी आपके घर में भोग प्रसाद लाए हो माँ को अर्पण करने के लिए, चढ़ाने के लिए गणेश जी को, वो आप चढ़ाएँ। और धूप बत्ती जो भी भगवान को दे। उसके बाद हमें पूजन करने के बाद हमें आंचल फैला के बस माँ को आशीर्वाद लेना है। तो ये रही अमर बेल के जो टुकड़े जो लत की तरफ फिर फैली हुई रहती है, तो आपको मिले तो ज़रूर ले आज के दिन, मुझे तो नहीं मिली है। तो दोस्तों यहाँ पे ये गांव में ज़रूर मिल जाती हैं। और ये है कमल के गट्टे, तो आज इनको पूजन करनी है, माँ को चढ़ाना है, अर्पण करना है। और उसके बाद आपको जो इच्छा है माँ को लिए कुछ भी मीठा आप अपने रसोई से ज़रूर बनाएं। यहाँ पे मैंने गुलाल भी लिया है, आज गुलाल भी चढ़ाएं और यहाँ पे कुमकुम, हल्दी की पाउडर, उसके बाद पान पत्ता। तो आप जैसे भगवान को पूजन करना है माँ लक्ष्मी को करें, लेकिन गुरु जी के अनुसार जो मैंने सिक्कों की जैसे पूजन की है धनतेरस के दिन वैसे ही करूँगी। आज सिर्फ मैं हरी मूंग और हरी खड़ा धनिया और गुड़ ज़रूर चढ़ाना है आज के दिन। और उसके बाद जब आपकी पूजन साम पूजन हो जाने के बाद ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे और साढ़े बारह बजे के बीच आपको एक दीप आंवले के वृक्ष में, बेल के वृक्ष में या पीपल के वृक्ष में वो एक घी का बत्ती ज़रूर लगाएं। और उसके बाद आने के बाद आप एक हाथ में, अपने हाथ में एक सिक्का लेके जितने भी आपके घर हैं उन घर पे घूमें और उसके बाद वो सिक्का आप अपने तिजोरी पे रखें तो माँ लक्ष्मी आपके घर में भंडार भरेंगी। तो दोस्तों यहाँ पे मैं घी दिखा रही हूँ, घी की आज अखंड दीप जलेंगी और एक सरसों तेल का, तो दो दीप लगाने हैं आज हमें। तो यहाँ पे मैंने आप सभी को गुरु जी के बताए हुए सारी पूजा सामग्रियाँ आप सभी से शेयर की हैं। यदि आप लक्ष्मी पूजन आप अपने तरीके से करते हो वो आप अपने तरीके से ज़रूर करें, लेकिन जो धनतेरस के दिन हमने चौकी लगाई है, दो सिक्कों की पूजन की है, तो आप इन इस इन चीज़ों को ज़रूर ले। खरा धनिया और हरी मूंग और गुड़ की डली ज़रूर चढ़ाएँ आज के दिन। और बाकी जो है अमर बेल के अमर बेल के टुकड़े, कमल गट्टे, हल्दी की गांठ, ये आज के दिन और सिक्कों में आज के दिन भी चढ़ाएं। माँ को पाउडर, हल्दी पाउडर, कुमकुम कुमकुम जरूर माँ को दे और दोनों हाथों को फैलाकर, आंचल फैलाकर माँ से वरदान मांगे कि हे माँ, हमारे घर में अस्थायी रूप से नारायण के साथ विराजमान रहे, रिद्धि सिद्धि विनायक के साथ विराजमान रहे। माँ को जो भी आपको जैसा भी आपको पुकारना है माँ को आज के दिन जरूर पुकारे। तो 31 अक्टूबर को जो भी पूजन सामग्रियाँ हैं वो मैंने आप सभी से दिखा दिया है और पूज्य गुरु जी के अनुसार मैंने आप सभी को सारी चीज़ों को बता भी दिया है और उन, उनके मुख से भी आप लोगों ने भी सुना। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, हर हर महादेव।